हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम कवर करने वाले हैं एक नए पोएम को जिसका टाइटल है Unfolding Bud. इसके ऑथर हैं Naoshi Koriyama. ये पोएम छोटा पैकेट बड़ा धमाका है। ये है तो देखने में बहुत सिंपल और छोटी सी, इसके वर्ड्स भी बहुत कॉमन हैं, लेकिन पूरी पोएम की मीनिंग बहुत डीप है। तो पहले मैं इस पोएम का एक छोटा सा आइडिया दे देती हूँ। इस पोएम में वाटर लिली के बड यानी कली से लेकर फूल बनने तक के प्रोसेस को किसी भी पोएम को पढ़ने से लेकर उसको डीपली समझने तक के प्रोसेस से कंपेयर किया जा रहा है। मैंने अभी क्या बोला आपको समझ में आया? नहीं? कोई बात नहीं, एक बार रिवाइंड करके देख लो। फिर भी ना आए दोबारा करना, फिर भी ना आए तो तीन चार बार रिवाइंड करके देख लेना। क्या कहा आपने? मुझे आज पढ़ाने का मूड नहीं है, मैं पकाने के लिए आई हूँ। अरे नहीं भाई, मैं वीडियो बनाती हूँ पढ़ाने के लिए, कुछ नया सिखाने के लिए और खुद भी नया सीखने के लिए। मैंने अभी आपको वही बताया जो हमें इस पूरे पोएम में बताया गया है कि कोई भी चीज़ हमें एक बार में समझ में नहीं आती है, हम उसे ग्रेजुअली समझते हैं। किसी भी चीज़ को एक बार से देखेंगे तो वो हमें अच्छी नहीं लगेगी, लेकिन जब धीरे-धीरे उसको डीपली ऑब्जर्व करेंगे तो वो हमें बहुत अच्छी लगने लगती है। अभी बातों को गोल-गोल घुमाना छोड़ते हैं और आते हैं पोएम पे। One is amazed by a water lily unfolding with each passing day, taking on a richer color and new dimensions. हर गुजरते दिन के साथ जैसे जैसे वाटर लिली अनफोल्ड होती है, यानी जब वो कली से फूल बनने लगती है, तो फूल की पंखुड़ियाँ धीरे-धीरे फैलना शुरू करती है और हर दिन हमें उसका एक नया और चटक रंग देखने को मिलता है। साथ ही साथ हम उसका नया डायमेंशन यानी एक नया स्ट्रक्चर भी देखते हैं। और जब वाटर लिली अपने एक्चुअल साइज में आ जाती है तो वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगती है और ये सब देखकर कोई भी बहुत ज़्यादा अमेज्ड हो सकता है। One is not amazed at a first glance by a poem which is as tight closed as a teeny bird. जब हम किसी पोएम को जल्दी-जल्दी पढ़ के निकल जाते हैं तो दो चीज़ें होती है। एक तो वो हमें समझ नहीं आती और जब वो हमें समझ ही नहीं आती तो खुद ब खुद बेकार लगने लगती है। ये रिएक्शन ठीक वैसा ही है जैसा कि हम किसी टाइटली क्लोज्ड कली को देखकर रिएक्ट करते हैं। पहली नज़र में ना हमें कोई कली अच्छी लगती है और ना ही कोई पोएम। इस पूरे पोएम में एक कली को एक पोएम के साथ कंपेयर किया गया है। Yet one is surprised to see the poem gradually unfolding, revealing its rich inner self as one reads it again and over again. मैंने पहले ही बताया कि इस पूरे पोएम में एक कली को एक पोएम के साथ कंपेयर किया गया है। तो जैसा कली के साथ होता है वैसा ही पोएम के साथ भी होता है। तो इस लास्ट पैरा में हमें बताया गया है कि जैसे जैसे कली अनफोल्ड होना शुरू करती है हमें उसका एक बेटर और ब्यूटीफुल लुक देखने को मिलता है। इसके इनर व्यू और स्ट्रक्चर को देखकर कोई भी आश्चर्य में पड़ सकता है। ठीक वैसे ही जब हम किसी पोएम को धीरे-धीरे और बार-बार पढ़ते हैं तो हमें उसकी इंटरनल मीनिंग समझ में आती है। एक-एक कर सारे वर्ड्स की मीनिंग समझ आने लगती है और जब हमें यह पता चल जाता है कि पोएट ने आखिर पोएम लिखी क्यों है तो हमें पोएम की खूबसूरती का अंदाज़ा लगता है। सो ओवरऑल इस पोएम में बस हमें इतना ही बताया गया है कि जैसे एक बर्ड, एक कली अनफोल्ड होना शुरू होती है, खिलना शुरू होती है और खिलकर एक फ्लावर में चेंज हो जाती है, तो हमें पता चलता है कि वो कितनी ज़्यादा खूबसूरत है। ठीक वैसे ही जब किसी पोएम को हम एक बार देखते हैं तो वो हमें अच्छी नहीं लगती, फिर उसको जब दो तीन बार रीड कर लेते हैं और उसकी इंटरनल मीनिंग को समझते हैं तब जाके हमें पता चलता है कि वो पोएम कितनी ज़्यादा मीनिंगफुल है। So it's all about the poem. I hope आप लोगों को अच्छी लगी होगी। Thank you for watching.